चलो अब हम लोग देखने वाले हैं प्रश्न बैंक के आगे के अध्याय को देखेंगे। तो अध्याय आठ में दिया हुआ है जीव जनन कैसे करते हैं, ठीक है। तो ये विज्ञान विषय का है, तो विज्ञान विषय के आठवें अध्याय को शुरू करते हैं। और इसका जो आंसर है ये बहुत आसानी से आपको गाइड में उपलब्ध नहीं होगा, ये ढूंढने में बहुत समय लगता है, इसलिए यहाँ पे इसका चैप्टर है जो थोड़ा सा लेट में आ रहा है। फिलहाल मैं बहुत जल्दी से कंप्लीट करा दूंगा। तो चलो देखते हैं, सही विकल्प चुनकर लिखिए, ठीक है। तो पहला प्रश्न देखते हैं, किसी कोशिका में अनुवांशिक संकेत निहित होते हैं। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, डीएनए है, आरएनए है, कोशिका द्रव है, राइबोसोम है। तो इन चारों में से चारों के चारों ऑप्शन बुक में आपके चारों के चारों ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पे आपको आंसर क्या लेना है, तो मतलब यहाँ पे कोई आंसर अभी नहीं बन रहा है, ठीक है, क्योंकि चारों के चारों आंसर वहाँ पे दिया हुआ था। चलो नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, कोशिका के केंद्रक में किस भाग में प्रोटीन संश्लेषण हेतु सूचना निहित होता है। निहित होना मतलब क्या होता है, स्थापित होना, ठीक है। यहाँ पे निहित मतलब नहीं मत समझना, स्थापित होना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया लिखा हुआ है, प्लास्टिड लिखा हुआ है, लाइसोसोम लिखा हुआ है। तो यहाँ पे कोई भी नहीं आएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं लेना है आपको। इसके बाद है अमीबा तथा लेस्मानिया में जनन किस विधि द्वारा होता है, तो यहाँ पे आपको आंसर लेना है, अ लेना है, द्विविखंडन द्वारा। इसके बाद चौथा है प्लाज्मोडियम में जनन होता है, तो यहाँ पे आपको आंसर लेना है बहुखंडन द्वारा लेना है। फिर हाइड्रा एवं ईस्ट में प्रजनन किस विधि द्वारा होता है, तो यहाँ पे आपको सा ऑप्शन लेना है, मुकुलन द्वारा लेना है। फिर है छठवां है पुनरुद्भवन की प्रक्रिया किन जीवों में पाई जाती है, तो यहाँ पे इसका आंसर लेना है हाइड्रा एवं प्लेनेरिया लेना है। फिर सातवां है बीजाणु द्वारा प्रजनन किया प्रजनन किया जाता है, तो यहाँ पे आपको लेना है राइजोपस द्वारा लेना है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से आवृत्ति बीजी पौधे के पुष्प के मादा जनन अंग का भाग नहीं है, तो यहाँ पे आपको लेना है पुंकेसर लेना है। फिर रिक्त स्थानों की पूर्ति देख लेते हैं, तो रिक्त स्थानों की पूर्ति में पहला प्रश्न देखो, एक पुष्प के पुंकेसर अथवा स्त्री केसर में से कोई एक जनन अंग उपस्थित होता है तो पुष्प खाली स्थान कहलाता है, तो पुष्प जो है वो एक लिंगी कहलाता है, तो यहाँ पे एक लिंगी लेना है। इसके बाद देखो नेक्स्ट प्रश्न क्या है, यदि परागकणों का स्थानांतरण एक पुष्प के पुंकेसर से उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर होता है तो यह प्रक्रिया खाली स्थान कहलाती है, तो स्वपरागण कहलाती है, ठीक है। तो यहाँ पे स्वपरागण लेना है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न देखो, यहाँ पे यदि एक पुष्प के परागण कर परागकण दूसरे पुष्प के स्थानांतरित होते हैं तो यह प्रक्रिया खाली स्थान कहलाती है, तो यहाँ पे पर परागण लेना है, ठीक है। अच्छा आगे देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, किसी पौधे के बीज से भावी जड़ का निर्माण खाली स्थान भाग से होता है, तो मूलांकुर से होता है, ठीक है, यहाँ पे मूलांकुर लेना है। किसी पौधे के बीज से भावी तने का निर्माण खाली स्थान भाग से होता है, तो यहाँ पे आपको आंसर लेना है प्रांकुर लेना है। इसके बाद छठवां प्रश्न देखो, जैसे जैसे शरीर की सामान्य वृद्धि दर धीमी होने धीमी होनी शुरू हो शुरू होती है, जनन उतना ऊतक परिपक्व होता जनन ऊतक परिपक्व होना प्रारंभ करते हैं। किशोरावस्था की इस अवधि को खाली स्थान कहा जाता है। तो किशोरावस्था की इस अवधि को क्या कहा जाता है? यहाँ पे स्पष्ट आंसर तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे युवा अवस्था आंसर आ सकता है, ठीक है। आप लोग देख लेना क्लियर क्या है, लेकिन मैं यहाँ पे युवा अवस्था के ऑप्शन दे सकता हूँ, ठीक है। चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मनुष्य के शरीर में शुक्राणु का निर्माण खाली स्थान में होता है, तो यहाँ पे आपको लेना है वृषण लेना है, ठीक है। इसके बाद देखो मनुष्य के शरीर में अंडाणु का निर्माण खाली स्थान में होता है, तो अंडाशय में होता है होता है। इसके बाद देखो नेक्स्ट प्रश्न क्या है, मनुष्य में शुक्राणु उत्पादन और एवं यौन अवस्था के लक्षणों का नियंत्रण खाली स्थान हार्मोन द्वारा होता है, तो टेस्टोस्टेरोन द्वारा होता है। इसके बाद दसवां है, भ्रूण को माँ के रुधिर से पोषण खाली स्थान नामक संरचना से प्राप्त होती है, तो यहाँ पे प्लेसेटो लेना है। फिर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक शब्द एक वाक्य में दीजिए। तो पहला प्रश्न देख लो, मानव के वृषण का एक कार्य लिखिए, तो क्या होगा एक कार्य? शुक्राणुओं का निर्माण करना, ठीक है, एक कार्य इसका। फिर है यहाँ पे गर्भ निरोधन की एक विधि का नाम लिखिए, तो एक विधि का नाम है ट्यूबल लिंगेशन, ठीक है, ट्यूबल लिंगेशन आप लोग लिख लेना। और भी है जैसे कि पुरुषों में आ, चलो बाद में बताता हूँ मैं आपको इसके डिटेल में, मैं आपको थोड़ी देर बाद में आपको बता दूंगा, ठीक है, क्योंकि नेक्स्ट प्रश्न में इसका आंसर और है। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद देखो अगला प्रश्न क्या है, एक विषाणु जनित यौन रोग का नाम लिखिए। तो विषाणु जनित यौन रोग का है, तो ठीक है, यौन रोग तो मैं यहाँ पे क्लियर नहीं कहूँगा, पर विषाणु से होने वाले जो रोग है, ठीक है, विषाणु रोग वो होगा एड्स होगा, ठीक है, यौन रोग तो एड्स ही है, ठीक है, यहाँ पे एड्स ले लेना। फिर है बायोफिल्म में कायिक प्रवर्धन किस विधि से होता है, तो यहाँ पे आपको लेना है प्रजनन लेना है, ठीक है, प्रजनन से होता है। चलो आते आगे देखते हैं, अति लघु प्रश्न देख लेते हैं। तो यहाँ पे है प्लेनेरिया में पुनरुद्भवन किस प्रकार होता है, तो इसका आंसर आपको लेना है। देखो यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा, यहाँ पे प्लेनेरिया जैसे सरल प्राणियों को यदि कई टुकड़ों में काट दिया जाए तो प्रत्येक टुकड़ा विकसित होकर पूर्ण जीव का निर्माण कर देता है, यह पुनरुद्भवन कहलाता है। तो ये इसका आंसर है। इसमें और आगे लिखा हुआ है, आप लोग देख लेना, ठीक है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न देखो, हाइड्रा में मुकुलन किस प्रकार होता है, तो हाइड्रा में मुकुलन किस प्रकार होता है, तो यहाँ पे इसका आंसर लिखना है, जब भोजन बहुतायत से होता है तो कई हाइड्रा शरीर की दीवार में कलियों का निर्माण करके अलैंगिक रूप से प्रजनन करते हैं, जो कि छोटे वयस्क होते हैं और परिपक्व होने पर टूट जाते हैं। ये इसका आंसर रहेगा। चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, पुष्प की अनुदैर्ध्य काट का नामांकित चित्र बनाइए। तो देख लो अनुदैर्ध्य काट का नामांकित चित्र, यहाँ पे पुष्प का अनुदैर्ध्य काट का नामांकित चित्र ये रहा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे पूरा लिखा हुआ तना है, तना किसे कहते हैं आप देख लो, दल है, ठीक है, दल मतलब पंखुड़ी। फिर बाह्य दल किसे कहते हैं यहाँ पे, फिर अंडाशय किसे कहते हैं, फिर स्त्री केसर किसे कहते हैं, वर्तिका किसे कहते हैं, वर्तिकाग्र किसे कहते हैं, यहाँ पे देखो।
ठीक है। इसके बाद है तंतु देखो कहाँ पे है, और यहाँ पे परागकोश किसे कहते हैं ये देखो, तो परागकोश और पुंकेसर इसी को बोलते हैं। तो ये यहाँ पे ये चित्र आपको बनाना है। चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। इसके बाद मा, आ, मानव के मादा जनन का नामांकित चित्र बनाइए। तो मादा के मानव जनन का नामांकित चित्र देखो तो ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अंडाणु कहाँ पे है, यहाँ पे है, ठीक है। ये पूरा चित्र बनाना है और आपको दर्शाना है इसी तरह से। इसी तरह से फंडस है, फिर अंडवाहिनी है, फिर गर्भाशय गुहा है, फिर गर्भाशय अंत अंतः स्तर है, फिर यहाँ पे योनि है, ग्रीवा है, गर्भाशय है और अंडाशय, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको लिखना भी है और इस चित्र को भी बनाना है, ठीक है। बनाने को देखने को मिल सकता है और आपके एग्जाम में। चलो आगे देखते हैं। प्लेसेटो के दो कार्य लिखे। तो प्लेसेटो के दो कार्य हमें लिखना है। तो देख लो प्लेसेटो के दो कार्य, पहला कार्य है, यहाँ पे देखो बहुत सारे कार्य हैं, तो मैं सिर्फ आपको दो कार्य बता देता हूँ। प्लेसेटो एक गर्भवती माँ में उपस्थित होता है, तो इसके कार्य क्या होंगे, प्लेसेटो के द्वारा भ्रूण को, भ्रूण को आवश्यक भोजन पहुँचाने का काम करता है प्लेसेट, और यहाँ पे जल एवं वायु आदि के पदार्थ में उपलब्ध होते हैं। और दूसरा जो कार्य है वो है भ्रूण के अपशिष्ट पदार्थ इसी के द्वारा माँ के शरीर में प्रवेश करते हैं। तो दो कार्य मिल गया, एक माँ के शरीर में प्रवेश करना और एक है भ्रूण को आवश्यक भोजन पहुँचाने का काम करना, ठीक है। दो कार्य ये आपको लिखना है। चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। इसके बाद है मनुष्य में संचारित होने वाले दो जीवाणु जनित यौन रोगों के नाम रहते हैं। तो यौन रोग के नाम तो मुझे नहीं मिल पता है फिलहाल जीवाणु का, लेकिन अगर जीवाणु जनित रोग के बारे में बोलोगे तो टिटनेस है, हैजा है, सॉरी हैजा नहीं, हाँ ठीक है हैजा है, टाइफाइड है, तो ये सब क्या है, जीवाणु रोग है। तो आप लोग इसको लिख सकते हैं, लेकिन यौन के लिए कहोगे तो मैं क्लियर नहीं हूँ कि ये यौन रोग है, ठीक है, क्योंकि यौन रोग अलग होता है, ठीक है। आगे देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखो, मनु यहाँ पे मनुष्य में संचारित होने वाले दो विषाणुजनित यौन रोगों के नाम लिखे। तो एक तो एड्स है, ये तो मुझे क्लियर है, यौन से होने वाले रोग एड्स है। दूसरा है यहाँ पे देखो पाँच है, तो पांचों का नाम याद रख लेना, ठीक है। यहाँ पे सिफिलिस है, कैल कैलेमीडिया है, ये सब यौन रोग हैं, ठीक है। तो इसमें क्लियर हूँ कि ये यौन रोग है। इसके बाद नेक्स्ट देखो, मनुष्य में गर्भधारण रोकने के चार उपाय लिखिए। तो हमें चार उपाय लिखना है उसमें। तो देखो इसका आंसर क्या लिखना है आपको, यहाँ पे है जन्म नियंत्रण की प्रभावशाली विधियां पुरुषों में पुरुष नसबंदी। पहला तो नसबंदी हो गया, ठीक है, पुरुष के द्वारा नसबंदी होता है और यही नसबंदी महिलाओं में ट्यूबल लिंगेशन कहते हैं। तो दो मिल गया आपको। तीसरा देखो यहाँ पे अंतर गर्भा गर्भाशयी युक्त लिखा है, ये हो गया तीसरा। और चौथा है प्रत्यारोपण योग्य। तो चार आपको लिखना था और चारों यहाँ पे लगा हुआ है, लेकिन आप इस पूरे को लिख लेना, ठीक है, और पूरे को याद कर लेना। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद मनुष्य में गर्भ निरोधक क्यों आवश्यक है। तो देखो गर्भ निरोधक क्यों आवश्यक है, इसको मैं ऐसे ही आंसर बता देता हूँ, ठीक है। इसका आंसर आपको ऐसे नहीं मिलेगा, तो नॉर्मल आप समझ जाओ। देखो अगर गर्भ निरोधन नहीं होगा फिलहाल, ठीक है, तो क्या होगा कि जो आ, जो माता पिता है वो अधिक बच्चे पैदा करने लगेंगे। तो अधिक बच्चा पैदा होगा तो क्या होगा, हमारा पॉपुलेशन बढ़ेगा, पॉपुलेशन बढ़ेगा तो बहुत सी दिक्कतें होगी, खान पान, रहने सहन, हर चीज़ में प्रॉब्लम होगा। इसीलिए एक हमारे सरकार के द्वारा एक योजना चला जाए जिसमें अधिकतर के दो बच्चे हो तो अच्छे हो, ऐसा एक इसको भी आप लिख देना, ठीक है, क्योंकि इससे अच्छा नंबर मिलता है। तो दो बच्चे हो तो अच्छे हो, इस तरह से आप एक श्लोक लिख देना तो अच्छे से नंबर आपको मिल जाएगा। तो इसी तरह से एक योजना चला रहा है, मतलब कम बच्चे हो तो पॉपुलेशन भी कम रहेगा, उसके खाने पीने की व्यवस्था भी किया जा सकता है। तो यही कारण है कि गर्भ निरोधन जो है वो आवश्यक माना जाता है, ठीक है। आगे देखो नेक्स्ट प्रश्न, स्वपरागण एवं परपरागण में क्या अंतर है? तो इसका आंसर देख लेते हैं, स्वपरागण और परपरागण तो क्या होगा, यहाँ पे देखो पहला, इनमें एक पुष्प के परागण कर अपने ही पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं, लेकिन इसमें क्या है, इसको देखते हैं दूसरा परपरागण, इसमें एक पुष्प के परागण कण अपनी ही जाति के किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पे पर गिरते हैं। इसमें किसी साधन अथवा माध्यम, माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। इसमें साधन अथवा माध्यम जैसे वायु, जल आदि की आवश्यकता होती है, ठीक है। ये रहा, तो यहाँ पे पूरा टोटल यहाँ पे चार दिए हुए हैं, चारों को आप लोग याद करना। फिलहाल यहाँ पे दो नंबर क्वेश्चन आएगा तो दो ही, दो ही लिखने के लिए आएगा यहाँ पे आंसर में, ठीक है। तो देख लेना इसको। चलो, तो इस तरह से आपके अध्याय आठ कंप्लीट हो गए। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट अध्याय को शुरू करेंगे।